महाराष्ट में कई दिनों से शिवसेना को लेकर विवाद चारी है जहाँ अब उद्दव ठाकरे ने सोशल मीडिया पर लाइव आकर कहा कि 40 सिर्वाला रावन हमसे तीर कमान निशान छीनने की कोशिश कर रहा है जिस शिवसेना ने आपको नाम दिया जो आपकी मा है उद्व ठाकरे ने पार्टी के कई नेताओं का नाम लेते हुए कहा कि इन सभी कार्यकरताओं की महनत से ही सरकार चुनकर आई है उन्होंने आगे कहा कि मैं तूट जाओंगा पर जुकूंगा नहीं पार्टी में अपना हिस्सा किसी को नहीं दूँगा शिफसेना की वज़ा से ही लोगों में मैं हिंदू हो की भावना आई थी लेकिन इनकी वज़ा से पार्टी ने उस चीज को भी खो दिया है उद्व ठाकरे ने बताया कि जब मैं 6 साल का था तो पार्टी का उद्घाटन हुआ था उस दौरान जो नारियल फूटा था उसके पानी के छीटे मेरे उपर पड़े थे उसी के आशिरवात से मैं पार्टी प्रमुक बना लेकिन 40 सिरवाला खोकासुर विश्वास घाट कर गया उद्धव ठाकरे ने आगे बताया कि उप चुनाओ के लिए उन्होंने चुनाओ आयोक को तीन नाम और तीन निशान के विकलती है निशान में त्रशुल, उक्ता हुआ सूरज और मशाल है नाम में शिवसेना बाला सहब ठाकरे, शिवसेना बाला सहब प्रबोधन कार ठाकरे और शिवसेना उद्धव बाला सहब ठाकरे नाम दिये गए है उन्होंने आगे कहा कि चुनाओ आयोक से मेरा निवेदन है कि आप हमें इन तीनों में से एक नाम और एक लोगो फाइनल करके दे ताकि हम जनता के दर्बार में आ सके दूसरा है उगवता सूरिय और तिसरा है धगदगती मशाल तीन नावसुदा आपन तातपूर्त्या का विडासाथी का हुईना आपन निवर्नुक आयोगला काल दिलीलेट ततला पहला नावा है शिवसेना बालासाइब ठाकरे दूसरा नावा है शिवसेना बालासाइब प्रभोधनकार ठाकरे आण तिस्रा है शिवसे ना उद्धो वाड़ा से ठाकरे आता माजी आपेक्षा आशी है निवन्नुक आयोग मंटलान अंतर TN सेशन आठोतात निपक्षपाती पाणाने वागनारे निवन्नुक आयोगता आठोतात TN सेशन कोणाची मस्तित आनी सालू देली नहोती सत्ता धारेंची पन्नाई विरोधी पक्षची पन्नाई कोणाची सन्नाई निपक्षपाती पन्नाने राईलपैर कारण तुमी लोक्षाई चे रक्षेन करते हाँ अण मनुद माजी निवन्नुक आयोगले विनननती है अपले मण्या प्रमाणी आमी कालस अपलेला आमची जीकाई नावाणी चिन्ना है ती साधर केलीली आहे अंधेरी ची निवन्नुक पोट निवन्नुक लागलीली उद्या परवापरेंथ के एक चार दियुसा मरे अर्जवर्णेचा शेवट चा दिवसे अमाला लवकरट लवकरटले एक चिन्ना अणी एक नाव द्या करें जा प्रमाणे तुमाला मझे निवन्नुक आयोगला मी धन्याव देवड़साथी रेतो तैने या सकलीच शिवसेनेनी काय दिलेला है ऍहां सुंदू करा आदावाव one तो आमाला मानने आए कंट्टांचा तुमचा साथीस तरा मी आणि सग्ड़ी शिवसेनी रावत असताथ स्वताचा जिवाची परवान करता जे मी बोल्लो ना ते मेनध घेत असताथ तुमी सर्वत्चा हाथ लोक्षाई मदे जनता जनारधन हां सग्ड़ी स्रेष्टा है आज योगा योगा ने कोजागिरी पुरुणे माए आता त्याचा बंदल चा कथा कोजागिरी लक्ष्मी ये ते मंटात आणि काए हाँ भाग वेगडा पन कोजागिरी चार था एकच है कि दिवस आणि रात्र वैरेची आहे तुमी जागे रहा दिवसपंड आनि रात्र वैरेची आहे तर जागे रहा अजी बाद जोपू नाका आपलेला शान तडुक्याने पन आत्मविश्वासाने ही मोठी लढाई जिंकाई ची है कण ही लढाई जिंकला नंतर आपलेला आवान देनार कोणी नसेल प्रतेक लड़ाईला सामुरा गेलो लाए आणि ती लड़ाई जिंकले लाओ आहे ही सुरा लड़ाई अपलेले जिंकले चे अपला प्रेम आशिरवाद आणि सगड़ात मोठा मुझे विश्वास असास कायम ठेवा धन्यवाद जै हिन जै महाराश्रो उदर ठाकरे आगे बोले मैं कभी डगमगाया नहीं क्योंकि मेरे पिता और दादा ने मुझे आत्मविश्वास सिखाया है इसी वज़ा से इस शिवसेनिक प्रेमी मेरे साथ है तुम्हें भाजपा और शिवसेना दोनों चाहिए बाला साहब ठाकरे चाहिए लेकिन उनका महाराष्ट सरकार के मंतरी उद्य सामन्त ने कहा है कि उदव गुट ने जूटा हलफना मा दिया है उसकी शिकायत हम चुनाओ आयोक से करेंगे असल में हमारे साथ ही अन्याय हुआ क्योंकि चार बार उन लोगों ने दस्तावेश जमा करने के लिए वक्त मांगा और जमा नहीं किये शिकसेना का चुनाओ चिन्ह तीर कमान सीज होने का हमें बेहत दुख है लेकिन सुप्रीम कोट ने चुनाओ आयोक को इस सम्मन में निर्णय लेने को कहा था और अब चुनाओ आयोक ने सुप्रीम कोट के आदेश के अनुसार निर्णय लिया है उदर ठाकरे के मुख्यमंतरी कारिकाल में धाई साल हम लोग जिस परिस्तिती से गुजरे इसकी उन्हें पूरी जानकारी है वही शिंदे ने पत की लालच में बगावत नहीं की बलकि कॉंग्रेस और NCP के साथ महा विकास अगाडी में रहना हमारे सिद्दानतों के खिलाफ था शिवसेना और भाजपा का गडबंदन नैसरगिक है और हमें उस नैसरगिक गडबंदन के साथ रहना चाहिए हमने कभी यह नहीं कहा कि हम शिवसेना से अलग हुए है हम आज भी शिवसेना प्रमुक बाला सहाब ठाकरे का आदर और सम्मान करते हैं अब आखिर आपके इस विशर पर क्या राया है हमारे साथ कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें अब ही के लिए इतना ही फिर होगे आपसे मुलाकात तब तक के लिए आप देखते रहे है एक्वालिटी न्यूस खबरों को और भी विस्तार से देखने के लिए आज ही हमारे फेस्बुक पेज को लाइक और फॉलो करना ना भूले साथ हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें